ये आकाशवाणी है। प्रस्तुत है कार्यक्रम Surkhiyon mein. इसके अंतर्गत सुनिए जीएसटी चोरी को पकड़ने के ठोस तंत्र और अनुपालन पैमाने में वृद्धि पर चर्चा। इसमें भाग ले रहे हैं आर्थिक विश्लेषक शिशिर सिन्हा और आकाशवाणी संवाददाता हर्ष रंजन।
प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद ने हाल ही में एक रिपोर्ट दी है जीएसटी के बारे में और ये कहा गया है इस रिपोर्ट में कि जीएसटी का प्रदर्शन बहुत ही बेहतर हुआ है। 2022 के दिसंबर तक लगभग छिहत्तर प्रतिशत जो टैक्स पेयर्स हैं उन्होंने अपने रिटर्न को फाइल कर दिया है। साथ ही इस रिपोर्ट में शिशिर ये भी बताया गया है कि जो जीएसटी का नेटवर्क है वो बढ़ा है और जीएसटी से जो रेवेन्यू जनरेट हो रहा है वो भी बहुत हो रहा है। ये एक एस्पेक्ट हुआ, लेकिन इसके साथ ही एक इसी रिपोर्ट में ये भी बात आई है सामने कि जो जीएसटी कर चोरी का मामला है वो साल 2022-23 में पिछले साल के मुकाबले लगभग दुगना हो गया है और एक लाख करोड़ रुपया हो गया है। इसे हम कैसे देखें आपकी नजर से? क्या ये जो टैक्स चोरी डिटेक्शन मैकेनिज्म है वो इतना डेवलप हो गया है कि ये संख्या बढ़ी है या चोरी करने वालों की संख्या बढ़ी है?
देखिए, सबसे पहले तो हमको ये समझना चाहिए कि कोई भी कर व्यवस्था हो, चाहे वो डायरेक्ट टैक्स का हो चाहे इनडायरेक्ट टैक्स का हो, वो पूरी तरह से कहा जाए कि उसमें इवेजन नहीं होता, ये कहना गलत होगा। कुछ ना कुछ तो जो है वो कमियाँ रहती हैं, कुछ ना कुछ गड़बड़ियाँ होती हैं और टैक्स चोरी होती है। अब सवाल ये उठता है कि टैक्स चोरी को हम कितना कम कर सकते हैं। आज जब आप बात कर रहे हैं कि एक लाख साठ हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का जो रेवेन्यू कलेक्शन है अप्रैल के महीने में, और पूरे अगर वित्त वर्ष का देखें 2022-23 का, तो लगभग 18 लाख करोड़ रुपए का टैक्स कलेक्शन है। ये केवल और केवल ये समझा जाए कि इस वजह से आया क्योंकि रिकवरी हुई है, नहीं। रिकवरी के साथ साथ जो दूसरा मेजर फैक्टर था वो कंप्लायंस है। तो अगर जब आपका कंप्लायंस बढ़ रहा है तो जाहिर सी बात है कि इवेजन में कमी आएगी। अब आपको एक छोटा सा उदाहरण दूं, आपने फॉर्म का जिक्र किया। देखिए, जो आ, सरकारी जो विज्ञप्ति जारी की गई थी पहली अप्रैल को, उसमें यह बताया गया कि मार्च के महीने में लगभग तिरानवे प्रतिशत जीएसटीआर वन और इक्यानवे प्रतिशत जो है वो जीएसटीआर थ्री बी फाइल किए गए। यानी कि तिरानवे प्रतिशत जो असेसी थे उन्होंने जीएसटीआर वन फाइल किया और इक्यानवे प्रतिशत असेसी जो थे उन्होंने जीएसटीआर थ्री बी फाइल किया। अब ये जीएसटीआर वन और जीएसटीआर थ्री बी के बीच का अंतर समझ लीजिए। जीएसटीआर वन जो होता है वो बेसिकली एक तरीके से लेन देन की पूरी जानकारी देता है और जीएसटीआर थ्री बी ये बताता है कि वास्तव में कितना टैक्स जो है एक करदाता ने चुकाया है। तो अब यदि आप इस कलेक्शन को देखें तो इस कलेक्शन में ये बात काफी हद तक जाहिर है कि कंप्लायंस बढ़ा है। देखिए, इवेजन है, टैक्स चोरी हुई है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है, लेकिन अगर हम पूरे रिकॉर्ड देखें साल दर साल के आधार पर तो उसमें अगर कमी दिख रही है और ये दिख रहा है कि तिरानवे प्रतिशत लोग और इक्यानवे प्रतिशत लोग रिटर्न फाइल कर रहे हैं, ये इस बात को जाहिर करता है कि व्यवस्था में क्या कुछ सुधार हुआ है।
और साथ ही ये भी बात है कि जब आप जो टैक्स चोरी डिटेक्ट करने का मैकेनिज्म जब डेवलप करते हैं, कॉम्प्लायंसेस की बात आप कर रहे हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि जो कुछ चोरियाँ पहले छुपी रह जाती होंगी वो अब सामने आ रही हैं। तो ये तो बिल्कुल भी नहीं माना जा सकता कि चोरी बढ़ी है पहले से, बल्कि हम ये कहें कि चोरी घटी है। नंबर ज़रूर ज़्यादा सामने आ रहे हैं क्योंकि आपने मैकेनिज्म को ज़्यादा डेवलप कर लिया है।
बिल्कुल, अगर आप देखें कि अगर मैं प्री जीएसटी रिजीम और पोस्ट जीएसटी रिजीम के टैक्स पेयर की संख्या अगर आप देखें तो प्री जीएसटी में लगभग छियासठ लाख थे और पोस्ट जीएसटी में लगभग एक दशमलव तीन करोड़ से ज़्यादा का लगभग दो गुना हो चुका है। नंबर वन। नंबर टू, अगर आप वॉल्यूम देखें, ट्रांजेक्शन देखें, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। तो अब अगर उसमें संख्या के हिसाब से देखेंगे तो आपको वो संख्या शायद थोड़ी बढ़ी हुई दिखाई दे, लेकिन अगर कुल कर कलेक्शन, कुल कर से कमाई के हिसाब से अगर देखेंगे तो संख्या में आपको कमी आएगी। तो ये साफ़ ज़ाहिर करता है कि जो मैकेनिज्म हमारे पास बने हुए हैं कर चोरी को रोकने के लिए, वो अपना काम कर रहे हैं। आप यदि ज़्यादा डिटेक्ट करते हैं तो ये भी इस बात को जताता है कि आपकी व्यवस्था में कितना कुछ सुधार हुआ है और उसका क्या कुछ फ़ायदा दिख रहा है। तो अब ये हो सकता है कि आने वाले समय में अगर आप, आपको ये संख्या दिखाई दे या अमाउंट ज़्यादा दिखाई दे तो ये कहना कि इवेजन बढ़ गया है, उसके बजाय ये कहना बेहतर होगा कि हम कर चोरी पर नज़र रखने में कामयाब हो गए हैं और हमने इतने लोगों को पकड़ा है, तो आगे आने वाले दिन में जो लोग कर चोरी में पकड़े गए हैं वो रिटर्न दाखिल करेंगे, कर चुकाएँगे और इससे आपके कर की कमाई बढ़ेगी।
और साथ में सरकार ने ये भी कहा है कि वो करों की चोरी को, जीएसटी चोरी को रोकने के लिए डेटा एनालिटिक्स और ह्यूमन इंटेलिजेंस पे ज़्यादा ध्यान दे रही है ताकि जो फ्रॉड हो रहा है उसको पकड़ा जा सके, न कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की से ज़्यादा ह्यूमन इंटेलिजेंस पर ज़ोर है।
बिल्कुल, देखिए इसमें दो चीज़ों के ऊपर अगर आप ध्यान दें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मैनुअल इंटेलिजेंस में क्या फ़र्क होता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उन डेटा को देखता है जो आपके पास सिस्टम में है और मैनुअल जो आपका इंटेलिजेंस है वो स्पॉट पे जाकर के देखता है। तो ज़ाहिर सी बात है कि एआई की अपनी सीमा है और मैनुअल इंटरवेंशंस की अपनी सीमा होती है, लेकिन अगर दोनों मिल करके काम करते हैं तो नतीजा आता है कि एक जो एक अच्छा खासा समोसे की बेच करके जो कमाई कर रहा है वो जीएसटी ना चुका रहा है तो वो पकड़ा जाता है।
एक आंकड़े हैं शिशिर हमारे पास, इसमें है कि जो पिछला वित्त वर्ष था यानी कि 22-23 का, उसमें लगभग चौदह हजार केसेस डिटेक्ट हुए हैं, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा था इसके पहले के वित्त वर्ष 21-22 में ये जो कर चोरी के मामले थे जीएसटी, ये बारह हजार पाँच सौ चौहत्तर था और उसके पहले यानी 20-21 में ये बारह हजार पाँच सौ छियानवे था। तो अगर इस आंकड़े को देखें, 20-21 में बारह हजार पाँच सौ छियानवे से कम हुआ है, इक्कीस बाईस में बारह हजार पाँच सौ चौहत्तर हुआ है, लेकिन पिछले वित्त वर्ष जो अभी एक महीने पहले खत्म हुआ उसमें चौदह हजार केसेस आए हैं। नंबर देखने में तो बड़ा लग रहा है, लेकिन इसकी ये भी वजह हो सकती है कि आपका जीएसटी का बेस भी बढ़ा है और टैक्स चोरी के पकड़ने के मामले में जो मैकेनिज्म डेवलप हुआ है वो ज्यादा प्रॉम्प्ट हुआ है।
बिल्कुल, आपने बहुत सही इसका विश्लेषण दिया कि जो आपकी संख्या बढ़ी हुई दिख रही है उसके पीछे क्या वजह है। एक बात आप देखिए, दो छोटे से उदाहरण मैं आपको देता हूं कि जीएसटी के रजिस्ट्रेशन के लिए आधार मैंडेट करना, ये क्या है कि आप सही तरीके से उस व्यक्ति की पहचान कर पाते हैं जो इस जीएसटी की व्यवस्था में आना चाहता है। वो फेक वाली बात वहां पर आप उस पर लगाम लगाने में कामयाब होते हैं। दूसरा एक और मैं आपको मेजर का जिक्र करूं कि ई इनवॉइस, ई इनवॉइस के लिए जो पहले थ्रेशोल्ड था जो 20 करोड़ था उसको घटा करके 10 करोड़ कर दिया गया। यानी कि 10 करोड़ से ज्यादा का बिजनेस जब कभी भी है वहां पर उसको ई इनवॉइस जारी करना पड़ रहा है, यानी कि वो सिस्टम में रिकॉर्ड हो रहा है। तो जब आप संख्या बढ़ी हुई देखते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि आपका कंप्लायंस मैकेनिज्म और बेहतर हुआ है। अब सवाल यह है कि आपकी संख्या बढ़े और वो संख्या बिल्कुल जिसे कहा जाए बेलगाम हो जाए, बेकाबू हो जाए, और इसके बजाय ये हो कि उससे आपके कर की कमाई बढ़े, तो इन दोनों को अगर आप जोड़ेंगे तो तब जाकर के एक नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि क्या ये कंप्लायंस कमी रह गई है या कंप्लायंस बेहतर हुआ है।
जी। शिशिर, थोड़ा हमारे श्रोताओं की जानकारी के लिए भी बताएं कि आखिर जीएसटी जो चोरी करते हैं इनका मॉडस ऑपरेंडाई क्या होता है। जहां तक मैं समझ पाता हूं, एक तो जो टैक्सेबल गुड्स और सर्विसेज हैं उसको आप अंडर वैल्यू कर लेते हैं और कम टैक्स देते हैं, लेकिन साथ ही जो सरकार कुछ एग्जेम्पशंस देती है, छूट देती है, उसका भी गलत फायदा उठाते हैं। क्या इसके अलावा भी कोई और है जो उनका मॉडस ऑपरेंडी है?
देखिए, दो तरीका जो कि बहुत ही पारंपरिक है। सबसे पहला यह है कच्चा पक्का का, यानी कि आप रसीद जारी करते हैं कि नहीं, जिसे हम लोग टैक्स इनवॉइस कहते हैं। देखिए, टैक्स इनवॉइस जारी करने का मतलब क्या है कि आपके टैक्स इनवॉइस पे एक जीएसटीएन नंबर होता है, उस जीएसटीएन नंबर के बेसिस पे आप टैक्स कलेक्ट करते हैं, चाहे पांच हो, बारह हो, अट्ठारह हो या अट्ठाईस हो, और फिर जो टैक्स आप कलेक्ट करते हैं उसे आप सरकार के पास जमा कराते हैं। दूसरा तरीका क्या होता है कि पूरा का पूरा जो काम है वो नगद में आप करते हैं, यानी कि आप कोई भी डिजिटल मैकेनिज्म नहीं अपनाते। मान लीजिए कि आपका टर्नओवर सर्विसेज में है तो 20 लाख रुपए से कम का है और गुड्स में है तो 40 लाख रुपए से कम का है, आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन आपने नहीं कराया, तो आपके ऊपर हम नजर और कैसे रख सकते हैं? तो अगर आप पूरा का पूरा काम नगद में कर रहे हैं तो आप पर नजर रखना मुश्किल है, लेकिन अगर आप डिजिटल मैकेनिज्म में आ जाते हैं तो आपके ऊपर नजर रखना हमारे लिए आसान हो जाता है। तो कर चोरी का जो सबसे आसान तरीका जो सबसे ज्यादा अपनाया जाता है वो यही है कच्चा पक्का का। और एक और तरीका जो कि जीएसटी में है वो है फेक इनवॉइस का, यानी कि ना तो हमने सामान दिया ना सामान लिया, लेकिन बिल आपको जारी कर दिया।
जी।
आप, आप जो रिसिपिएंट हैं आपने हमसे एक बिल ले लिया और उस बिल के बेसिस पे आपने इनपुट टैक्स क्रेडिट लिया, जबकि आपने सही मायने में कोई सामान खरीदा ही नहीं।
खरीदा ही नहीं, बिल्कुल।
तो ये एक ऐसा सिस्टम है जो कि जीएसटी में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जाता रहा था, काफी हद तक इस पर लगाम लगी है।
आकाशवाणी से बात करने के लिए शिशिर आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
अभी आप सुन रहे थे विशेष चर्चा, जीएसटी चोरी को पकड़ने के ठोस तंत्र और अनुपालन पैमाने में वृद्धि पर चर्चा। इसमें भाग ले रहे थे आर्थिक विश्लेषक शिशिर सिन्हा और आकाशवाणी संवाददाता हर्ष रंजन। ये कार्यक्रम आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया।